Hello friends, Nayak engineers में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको cross Barrier ke bare me बताऊंगा कि cross Barrier को हम site पर कैसे बनाते हैं। आपने cross Barrier site पर कई जगह देखा होगा, यहाँ आप अगर किसी स्टेट हाईवे या बड़े रोड पर गए हो तो आपने cross Barrier को बने हुए देखा ही होगा। तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि इसे हम site पर कैसे बनाते हैं, मतलब कि जो ब्रिज पर जो हम cross Barrier बनाते हैं site पर, वो कैसे बनाते हैं, इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए अंत तक, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए आपको मैं cross Barrier kese banate hai इसका Live video बताता हूँ। तो दोस्तों, अब जिस site पर मैं आया हूँ वहाँ पर cross Barrier की कंक्रीटिंग का कार्य चल रहा है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ का एक मेसन कंक्रीट की जो फिनिशिंग है उसके लिए कुछ मटेरियल डालकर उसकी फिनिशिंग करेगा। और site में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो स्टील लगा हुआ है वो cross Barrier का स्टील है, जो कि हम स्लैब के बॉटम से लेते हैं। जो स्टील हम खड़ा करते हैं स्लैब के बॉटम वाली हाइट से उसको खड़ा करते हैं और उसके शेप के हिसाब से, मतलब कि जो cross Barrier का जो डिज़ाइन होता है उसकी जो हाइट दी होती है उस हिसाब से हम स्टील को कटवाते हैं। इसके लिए भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि हम cross Barrier का BBS कैसे निकालते हैं, ठीक है। और ऐसे ही हम इसका cross Barrier का स्टील लगा लेते हैं और उसके बाद हम इसकी कंक्रीटिंग करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी कंक्रीटिंग हो चुकी है और इसकी फिनिशिंग का वर्क चल रहा है। यहाँ का जो मेसन है वो थोड़ा सा कंक्रीट कम होने की वजह से वो तगारी से थोड़ा थोड़ा कंक्रीट लाकर उसको एक लेवल में कर रहा है। और यहाँ पर हमने दो स्टील लगाया है आमने सामने और उसमें एक रस्सी बांधी है ताकि जो हमारा लेवल है वो एक लेवल में उसकी कंक्रीटिंग हो, ऊपर नीचा ऊपर नीचे नहीं हो। और इसका लेवल हम ऑटो लेवल की मदद से एक लेवल में देकर इसका कंक्रीटिंग करवा रहे हैं। और अब हम आ जाते हैं इसके दूसरी साइड, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अभी कंक्रीटिंग नहीं करी है, लेकिन आपको मैं इसका स्टील कैसे बंधा हुआ है वो आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका स्टील प्रॉपर तरीके से बंधा हुआ है और प्लेटों पर हमने शटरिंग ऑयल भी लगाया हुआ है।
अब आप cross Barrier की कंक्रीटिंग का Live video देख सकते हैं। यहाँ पर हमने cross Barrier के अंदर कुछ कंक्रीट डाला है, मतलब कि हमें cross Barrier की कंक्रीटिंग एक बार में नहीं करनी है। हमें इस cross Barrier की कंक्रीटिंग लगभग दो से तीन लेयर में कंप्लीट करना चाहिए। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट लेयर डालकर इसमें वाइब्रेटर को अच्छी तरह से चलवाया जाता है ताकि हमारा कंक्रीट हर हिस्से में जाए। Cross Barrier का जो हमारा शेप होता है वहाँ तक भी हमारा पूरा कंक्रीट अच्छी तरह से जाए और उसकी जो फिनिशिंग है वो बहुत ही अच्छे तरह से आए। हमें इसमें हनी कॉम्बिंग नहीं आने देना है, इसलिए हम वाइब्रेटर को अच्छी तरह से चलवाते हैं और उसके बाद हम इसकी फिनिशिंग करवा लेते हैं। तो यहाँ पर इसकी फिनिशिंग का कार्य चल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। हमारा टॉप फिनिशिंग लगभग कंप्लीट हो चुका है, जहाँ पर हमने दोनों स्टील पर आमने सामने वाले यहाँ पर देख सकते हैं इस वाले स्टील और इसके जस्ट सामने वाले स्टील पर लेवल देकर रस्सी बांधी हुई थी, उसके लेवल में हमने फिनिशिंग करवा ली है। अब हम जो हमारा रिटेनिंग वॉल वाला पोर्शन होता है और वहाँ जहाँ पर हमने ये स्टॉपर वाली प्लेट लगाई है, यहाँ पर हम जॉइंट शीट का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम एक बार में पूरा cross Barrier नहीं भर सकते हैं। पहले हमने स्लैब वाले पोर्शन में कास्टिंग करवाई और उसके बाद हम ये रिटर्निंग वॉल है इसमें हम कंक्रीटिंग करवाएंगे और उसके बीच में हम क्या लगाते हैं, जॉइंट सीट। जैसा कि यहाँ पर डिसेटरिंग होने के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप में कि हमारा ये जॉइंट सीट लगा हुआ था, क्योंकि हमने स्लैब और रिटर्निंग वॉल को अलग-अलग कंक्रीट किया हुआ है। और जब हम इसकी डिसेटरिंग करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस टाइप से बनकर हमारी cross Barrier रेडी हो जाती है। हमें इसकी प्रॉपर तरीके से क्यूरिंग करवानी रहेगी, ठीक है। कम से कम आप 21 दिन तक, अगर 28 दिन नहीं करवा सके तो 21 दिन तक इसकी जो क्यूरिंग है वो हमें करवानी चाहिए। और इस बात का भी ध्यान देना चाहिए कि हमारा जो cross Barrier उसके ऊपर हमें गनी वैक्स, जैसा कि आप साइड में देख सकते हैं, हमें गनी वैक्स भी लगाने रहते हैं। Cross Barrier में कलर होने के बाद ही हमें बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं, ठीक है। इस वीडियो में आपको कलर वाला cross Barrier तो नहीं बता रहा हूँ। I hope अगर मुझे कहीं मौका मिले तो आपको cross Barrier का कलर करते हुए भी ज़रूर बताऊंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और यदि आप हमारे वीडियो में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।